Good morning students, have a nice day. आज हम करेंगे exercise 4.3 graph of linear equations in two variables. Graph of linear equations in two variables. हमने अब हम यहाँ पे पढ़ रहे थे linear equations of two variables, उसमें हमने पढ़ा कि पॉइंट हमें किस तरीके से निकालना है, Linear Equations के जो कोफिशिएंट थे उनके बारे में हमने स्टडी किया कि हमारे पास में कोई भी था ए एक्स प्लस में बी वाई प्लस में सी, तो यहाँ पे हमारे पास में ए की वैल्यू कितनी है, बी की वैल्यू कितनी है, सी की वैल्यू कितनी है, ये चीज़ें हमने फाइंड आउट की। सेकेंड हमने फाइंड आउट किया एक्स और वाई कि हमारे पास में एक्स और वाई क्या आएगा, कि कौन कौन से रिजल्ट्स के लिए इक्वेशन हमारे पास में सेटिस्फाई करती हैं। ओके, नेक्स्ट हमारे पास में जो ये एक्सरसाइज है, इस एक्सरसाइज में हम पढ़ेंगे graph of linear equations in two variables कि टू Variables के अंदर हमारा जो ग्राफ हम बनाते हैं वो किस तरीके से बनेगा, वो आपको फाइंड आउट करना है। ओके, तो ग्राफ बनाने के लिए हम एक जर्नल एग्जाम्पल लेते हैं, उसको आपको समझना है, उसी के बेस के ऊपर आपके क्वेश्चन सोल्व हो जाएंगे सारे के सारे। ठीक है, कि जब भी हमें ग्राफ प्लॉट करना होता है तो हमें कोई ना कोई इक्वेशन गिवन होती है, कोई ना कोई इक्वेशन गिवन होती है। जैसे मेरे पास एग्जाम्पल के तौर पे मैं इसी इक्वेशन को ले लेता हूँ, ठीक है, कि हमारे पास में इक्वेशन है x plus y equals to four, x plus में y equals to four. Okay, अब यहाँ से हमें इस इक्वेशन को थोड़ा सिंप्लीफाई, क्योंकि हमारे यहाँ पे हमारे पास अननोन क्वांटिटी कितनी है, दो हैं, टू हमारे पास क्या है, अननोन क्वांटिटीज़ हैं, अननोन वैल्यूज़ हैं। अब यदि हम एक की वैल्यू को अज्यूम कर लें, अज्यूम कर लें one two three four five six eight nine ten fifteen twenty thirty, जो भी आपको अच्छा लगे वो नंबर आप यहाँ पे अज्यूम कर लें, तो अब आपके पास कितना वेरिएबल बच गया, एक वेरिएबल बच गया, और इक्वेशन भी आपके पास में एक ही है, तो इसका रिजल्ट आप निकाल सकते हैं। इसलिए हम यहाँ पे करते हैं x बराबर में फोर माइनस में y, आपके पास हम ये मान ली ये हमारी इक्वेशन बन गई। ठीक है, अब हमारे पास आ गया x equals to four minus में y। ठीक है, अब यहाँ पे आपको जो अच्छा लगे, y की वैल्यू जो भी आपको अच्छी लगे वो यहाँ पुट कर सकते हो। मेरे को अच्छा लगा कि मैंने यहाँ पे y की वैल्यू पुट करनी है, y बराबर जीरो, तो x बराबर मेरे पास में क्या हो जाएगा, फोर माइनस में जीरो बराबर में फोर, तो एक कोऑर्डिनेट मेरे पास में आएगा, x पे मेरे पास जीरो और फोर और y पे मेरा कितना हो गया, जीरो हो गया। ओके, सेम इसी तरीके से हमारे पास में इसी इक्वेशन को हम फिर से लेते हैं, x equals to four minus में y। अब मेरे को लगा कि y की वैल्यू हम क्या पुट कर देते हैं, टू पुट कर देते हैं, तो x बराबर मेरे पास में आ गया फोर माइनस में टू, तो हमारे पास कितना आ गया, टू। ठीक है, तो कब आया टू, जब हमने x की वैल्यू y की वैल्यू टू पुट की थी तो हमारे पास में क्या आ गया, x की वैल्यू भी कितनी आ गई, टू आ गई। अब हम पुट कर देते हैं x की वैल्यू, सॉरी y की वैल्यू थ्री पुट कर देते हैं, तो फोर माइनस में थ्री, तो x बराबर हमारे पास कितना आ गया, वन, तो कोऑर्डिनेट हमारे क्या हो गए, वन और थ्री।
तो इस तरीके से आप किसी भी Linear Equation के पॉइंट फाइंड आउट कर सकते हो, किसी भी Linear Equation के, ठीक है। अब हमारे पास में जो पॉइंट्स आ गए इनको क्या करना है आपको, ग्राफ पेपर पे प्लॉट करना है। तो ग्राफ पेपर पे प्लॉट करते समय हमारे पास में क्या है, ग्राफ पेपर बनाएँगे, ग्राफ बनाएँगे हम यहाँ पे। और ये जो काम आपको करना है, ये ग्राफ, जो भी ग्राफ आप बनाएँगे सारे के सारे ग्राफ अपने ग्राफ पेपर में बनाएँगे, जो ग्राफ की कॉपी आती है उसके अंदर सॉल्व करेंगे इनको। ओके, तो हमने यहाँ पे लाइन ड्रॉ की, एक्स और एक्स डैश, वाई और वाई डैश, ये मेरे पास में जीरो हो गया। ओरिजिन होता है जहाँ पे मेरी दोनों की दोनों लाइन इंटरसेक्ट करती हैं, one two three four five, ना जितने भी पॉइंट हमें लेने हैं, minus one minus two minus three minus four minus five, one two three four five, या minus one minus two minus three minus four minus five, इस तरीके से नंबर मेरे पास में आ जाएँगे, लाइनें पॉइंट्स मेरे पास में आ जाएँगे। अब हमें प्लॉट करना होता है जो पॉइंट कोऑर्डिनेट दे रखे हैं, ठीक है। तो हमारे पास में कोऑर्डिनेट था एक तो zero and four, sorry four and zero, तो one two three and four, ये मेरे पास फोर पॉइंट है तो फोर के ऊपर आ जाएगा, ठीक है। ये पॉइंट हो जाएगा मेरे पास में फोर एंड जीरो, ओके। उसके बाद हमारे पास में two and two, one and two, one and two, तो हमारे पास कहाँ पे, यहाँ पे कोई पॉइंट आ जाएगा, ओके। उसके बाद हमारे पास में वन एंड थ्री, तो हमारे पास में यहाँ पॉइंट आ जाएगा, वन टू थ्री और यहाँ पे वन। तो इन लाइंस को आप मिला दें तो आपके पास क्या बन गया, ग्राफ बन जाएगा उस इक्वेशन का। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट आपके पास में है, इस तरीके से आपको ग्राफ पेपर पे ग्राफ प्लॉट करने होते हैं। इक्वेशन से पॉइंट फाइंड आउट करेंगे सबसे पहले और उसके बाद उनको ग्राफ पेपर पे मेंशन कर देंगे। तो हमारे पास था x plus में y equals to four, तो यहाँ से आपके पास में क्या आया, ये x plus y equals to four आपके पास में है, हमने पुट किया x बराबर जीरो तो हमारे पास आ गया y बराबर में फोर। ओके, जब हमने पुट किया y बराबर जीरो तो हमारे पास आ गया x बराबर में फोर। आप चाहें तो दो पॉइंट निकाल सकते हैं, आप चाहें तो तीन निकाल सकते हैं, आप चाहें तो पाँच पॉइंट निकाल सकते हैं, जितनी आपकी इच्छा करे उतने पॉइंट्स आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। तो हमने टू पॉइंट्स निकाले, x बराबर हमारे पास और y के हमारे पास में कोऑर्डिनेट आ गए जीरो फोर और four zero, then zero four and four zero. हमने ग्राफ बनाया x axis, y axis, x dash, y और वाई डैश। ओके, इस पर हमने पॉइंट मेंशन किए one two three four five, minus one minus two minus three minus four, one two three four five six, one minus one minus two. हमें एक कोऑर्डिनेट दे रखा है four and zero, X axis पे फोर और वाई एक्सिस पे जीरो, वाई एक्सिस पे हमारे पास मूवमेंट नहीं है। एक हमारे पास में एक्स वाई एक्सिस पे फोर और एक्स एक्सिस के ऊपर जीरो, दोनों पॉइंट्स के ऊपर हमने कोऑर्डिनेट लिखे और इसको दोनों पॉइंट्स को स्केल की हेल्प से हमने इनको आपस में लाइन ड्रॉ कर दिया, मिला दिया, इन दोनों के दोनों पॉइंट्स को हमने एक साथ अटैच कर दिया। तो ये हमारे पास क्या हो गई, ग्राफ पेपर हमारा प्लॉट हो गया। ग्राफ पेपर के ऊपर हमारा ये ग्राफ प्लॉट हो गया इन कोऑर्डिनेट्स का, एक्स प्लस वाई का।
और ये इक्वेशन हमारे पास यहाँ पे इक्वेशन का नाम लिख देंगे कि हमारे पास ये जो प्रो जो हमने ग्राफ पेपर पे जो लाइन ड्रॉ की है ये कौन सी इक्वेशन की है, ये हमारे पास हो जाएगी x plus y equals to four. Next हमारे पास में क्वेश्चन है x minus y equals to two, then we can say that x equals to two plus y. ये हमारा वाई जो है दूसरी तरफ चला जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा। Then we can put y equals to one, हमने y equals to one put किया तो हमारे पास आ गया x equals to two plus में वन is equals three, तो हमारे पास एक पॉइंट आया थ्री और वन, हमने यहाँ नोट कर दिया थ्री एंड वन। फिर हमने y बराबर जीरो पुट किया तो हमारे पास x बराबर आ गया कितना, टू, मीन्स टू प्लस में zero equals to x equals to two, then two and zero. तो हमने टू और जीरो आ गया कब, जब हमने y बराबर जीरो पुट किया। हमने y बराबर पुट किया टू, हमारे पास आ गया x equals to two plus में two equals to four, then four and two. अब आपके पास में ये कोऑर्डिनेट आ गए, आप इससे आगे इसमें थ्री पुट कर सकते हैं, फोर पुट कर सकते हैं, फाइव पुट कर सकते हैं, सिक्स पुट कर सकते हैं y की जगह, ठीक है। जो भी आपको नंबर अच्छा लगे वो आप यहाँ पे पुट कर सकते हैं, ठीक है ना। इसमें ऐसे ऐसा नहीं कि सर ने यहाँ पे तीन नंबर ही पुट किए हैं तो हम भी हमेशा ये तीन नंबर ही पुट करेंगे या कोई भी नंबर ये चार नंबर ही पुट करेंगे, इससे ज़्यादा पुट नहीं करेंगे। कोई भी नंबर पुट करने के बाद में आपके पास में रिजल्ट आ जाएगा और इक्वेशन ऑफ लाइन जो आपके पास में बनेगी इस इक्वेशन की ग्राफ पेपर वो सेम पैटर्न पे बनेगी। हाँ, छोटी बड़ी हो सकती है लेकिन बनेगी उसी तरीके से। तो हमारे पास में ये कोऑर्डिनेट्स आ गए three one two zero four two, और इनको हमें क्या करना है, ग्राफ पेपर पे प्लॉट करना है। तो हमने यहाँ पे प्लॉट करना स्टार्ट किया। क्या क्या आ गया हमारे पास में, थ्री वन, हाँ सॉरी, पहला हमारे पास में पॉइंट है टू और ज़ीरो, ठीक है। तो टू हमारे पास में यहाँ पे आया, टू और ज़ीरो हमारा पॉइंट हो गया ये, ये हमारे पास में बी पॉइंट है यहाँ पे, ये बाई मिस्टेक हो गया है ये, इसको आप यहाँ से रिमूव कर लेंगे। ये आपका ए, ए पॉइंट है और ये आपका सी पॉइंट है। तो टू और जीरो मीन्स एक्स एक्सिस के ऊपर आपका टू आ गया, वाई पे जीरो, फिर आपका थ्री एंड वन है तो थ्री आपका एक्स एक्सिस पे, वन आपका वाई एक्सिस पे। उसके बाद में आपका है फोर और टू, तो फोर आपका एक्स एक्सिस पे और वाई पे हमारा टू। तो इस लाइन को हम यहाँ से ड्रॉ कर देंगे, मिला देंगे स्केल की हेल्प से, तो हमारे पास आ जाएगा x minus y equals to की लाइन ऑफ लाइन आ जाएगी। नेक्स्ट हमारे पास में है y equals to three x, इसको भी आप सेम इसी पैटर्न पे सोल्व करेंगे। एक बार x की वैल्यू पुट करेंगे, ठीक है, या एक बार y की वैल्यू पुट करेंगे तो आपके पास x की वैल्यू आ जाएगी, x की वैल्यू पुट करेंगे तो आपके पास में y की वैल्यू आ जाएगी। सॉल्यूशन आपको मैंने करके दे रखा है, आप इसको अपने घर के ऊपर इसको करके देखें इस क्वेश्चन को भी, और नेक्स्ट जो हमारे पास में क्वेश्चन है इसको भी। तो नेक्स्ट हमारे पास में जो क्वेश्चन है वो क्या है, नेक्स्ट इसका जो पार्ट है three equals to two x plus में वाई, तो y equals to three minus में टू एक्स।
यहाँ से हमने इसको सिंप्लीफाई कर लिया। अब यहाँ पे हम x की वैल्यू पुट करेंगे। X की वैल्यू हमने जीरो पुट की यहाँ पे, यहाँ पे वन पुट की हमने, उसके बाद टू पुट की, उसके बाद थ्री पुट कर सकते हो। जो भी आपको वैल्यू अच्छी लगे वो आप अपनी वैल्यू यहाँ पे नोट डाउन कर सकते हैं। उसके बाद आपके पास में है question number second. Question number second कहता है कि the give the equation of two lines passing through two and fourteen, how many more such lines are there and why. कहता है टू और फोर्टीन से आपके पास में लाइन पास करे, ऐसी कितनी लाइंस होंगी तो हमारे पास में टू और फोर्टीन, एक्स बराबर टू है और वाई बराबर फोर्टीन है, तो एक लाइन तो हमारे पास क्या हो सकती है, आप इन दोनों पॉइंट्स को ऐड कर दो और आपके पास कितना आ जाएगा, सिक्सटीन आ जाएगा। ठीक है, तो आपके पास आ गया x plus y equals to sixteen. दूसरा आप बना सकते हो x minus में y बराबर में माइनस के ट्वेल्व, x बराबर टू वाई बराबर माइनस के फोर्टीन, तो माइनस के फोर्टीन में से टू माइनस होंगे तो कितने बच जाएंगे, माइनस के ट्वेल्व बच जाएंगे। इसके बाद आप लाइन बना सकते हो टू एक्स माइनस में फोर्टीन माइनस में y equals to ten minus के, मीन्स आपको इक्वेशन को क्या करना है, इक्वली, इक्वलिटी के अंदर आपको शो करना है। ठीक है, आप यहाँ पे इक्वेशन बना सकते हो सेवन एक्स माइनस में वाई बराबर में जीरो, मीन्स कितनी भी इक्वेशंस आप यहाँ पे बना सकते हो। ठीक है, there are infinite number of lines which passes through the points two and fourteen. बहुत ज़्यादा लाइनें हो जाएंगी, जिस भी तरीके से आप इसको ड्रॉ करना चाहें उसी तरीके से आप ड्रॉ कर सकते हैं। पाँच से छः एग्जाम्पल मैंने आपको बताए, दो एग्जाम्पल यहाँ पे हमने नोट डाउन कर रखे हैं। ओके स्टूडेंट्स, I hope कि आपको ये समझ में आया होगा, इसको अपना सॉल्व करें।